पर आपके जनम तित्ही में एक का अंक कितनी बार आता है आज हम इस विशह पे बात करने वाले हैं तो हमारे पुराने वीडियो में जो एक नमबर के उपर वीडियो है और दूसरे वीडियो में उसमें भी बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके पूछा है कि अगर डेट अव बर्थ में नमबर रिपीट होते हैं एक कांक या दूसरे आंग रिपीट होते हैं बार-बार आते हैं तो उसके क्या प्रभाव होते हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों के बंद में कुछ धारणाय हैं स्पेशली जो लोग चाइनीज निउम्रो लॉजी ग्रेड को फॉलो करते हैं चाइनीज पदती पर अधारित हैं और उस फिल्पि चाइनीज फिलॉसफिय पर अधारित हैं उनके अनुसार अगर एक कांक आपक जनम तिथी में एक पर्टिकुलर बार रिपीड होता है तो आप बहुत सफल हो सकते हैं, जादा बार रिपीड हो तो पूरी तरह से आपका करियर खाता है, मैं लाइफ में कुछ बजा नहीं है, इस तरह की अफधारना हैं, लेकिन हम इस विशह में जो बात कर दे जा रहे हैं वो पूरी तरह से न्यूम्रो वास्तु की हमारी अपनी रिसर्च है और हमारा रिसर्च बेज न्यूम्रो ग्रिड है, उस पे अधारित हम लोग बात करने जा रहे हैं, जो इंडियन वैदिक विजडम से आता है, भारतिये वेदों की जो जो ग्यान परंपराएं हैं, उस प आपको सचेपरका करता है, आपकी रिस्पॉणिबलीडी जी जागरू करता है, आप जादा ब्यक्ति सहन को बहुते हैं, उस अपको इपास होता है कि मेरे सर पर कुछ animate डर्क्रा को हो सकता है उनके ell законч लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ेगी तो उत्तरदाइत वह अपने महसूस करने शुरू करते हैं, अपने जिम्यावारियों का हैसास होना शुरू होता है। अगर दो बार एक का अंक अगर आपकी बर्ट डेट में दो बार आता है तो यह आपको करियर और मनी के प्रती आपकी अवेरनेस को बढ़ाता है। आप focus होते हैं कि मुझे life में क्या career की तरफ जाना है, मुझे क्या चीज करनी है, मैं क्या चीज पसंद करता हूँ या करती हूँ, किस प्रकार से मैं पैसा कमा सकता हूँ, किस प्रकार से मैं एक अच्छा जीवन का निर्मान अपने लिए में सरकारी लोगों से या सरकार की तरफ से support expect कर सकते हैं, उनको support मिलती है, जो भी government officials हैं, किसी भी level के हो, senior हो, junior हो, जो भी level पे हो, सरकार या सरकारी तंत्र से या सरकारी तंत्र से जुड़े व्यक्तियों से, या उस तरह की organizations हैं या जो institutions हैं, वहां से आपको help मिलने की support मिलने के chances बढ़ जाते हैं, जदि आपकी birth date में एक का digit तीन बार आया है, चाहे वो birth date पे हो, month पे हो, year पे हो, तीन बार आने से ये आपकी decision making को improve करता है, ये आपके clarity को बढ़ाता है, आपको ये बात समझ में आती है, कि हम कहां खड़े हैं आज, और हमें जीवन में कहां जाना है, और वहां तक पहुँचने के लिए क्या रास्ता हो सकता है, किस तरह से हम आगे जा सकते हैं, वो एक initiation, वो एक जज़बा, वो motivation, वो energy और वो clarity, ये सब आपको मिलती हैं, अगर तीन बार आपके पास एक number का digit आटा है, तो ये भी आपके लिए helpful रहता है, बहुत सारे लोगों को लगता है, यदि चार बार आ गया, तो तो बहुत सादा खराब हो जाता है, लेकिन अगर आपकी birth date में एक का digit चार बार आता है, तो ये आपके confidence level को बढ़ाता है, मेरे personally, मेरे एक friend है, जिनका birth date 10th November 19 और आगे year में है, तो उनका birth date में चार बार आता है, and he is a very successful person, बहुत अच्छा business करते हैं, बहुत सारा time अपने परिवार के अस देते हैं, अपनी wife के साथ और friends के साथ, so he is having a very good life, तो जिनकी भी birth date में एक का digit चार बार आया है, और अगर by chance वो के problem face करें, तो इसका दोश कोई एक number के ओपर नहीं है, हाँ, कुछ cases में ये आपके अंदर थोड़ी सी ego लाके आ सकता है, आप over confidence का शिकार हो सकते हैं, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद, अगर आप अपने इन birth patterns को identify कर पाते हैं, अगर आप देख पाते हैं कि मेरी birth date में ये digits हैं, और ये इतनी बार आ रहे हैं, और इसका ये अर्थ है, और मेरी life में भी ऐसा होता है, तो आप उसके प्रती सचेत हो सकते हैं, आप उसके प्रती alert हो सकते हैं, उस पे focus रख सकते हैं उस बात पे, और उस तरहें के thought pattern को avoid कर सकते हैं, आप उसको deliberately आप उसको दूर कर सकते हैं, और उसको उन प्रॉब्लम्स को आने से बचा सकते हैं, आगे चलते हैं, यदि आपकी birth date में एक का डिजिट पांच बार आता है, देखें, पांच और शे बार जो है, मैक्सिमुन शे बार ही आता है आज तक, तो जिनके भी birth date में शे बार आता है, जो अलाइव हैं जो लोग जितने हैं, पुराने लोगों की बात नहीं कर रहा हैं, उनमें तो जादा भी आसकता था, पर शे बार आना तो बहुत रेर है, और आगे सन 21 सो तक की आगे कोई उमीद भी निया चे बार आएगा, और ऐसी पांच बार भी बहुत रेर, बहुत लिमिटेट चांस इसे जहां पर आता है, बट स्टिल अगर जिन भी लोगों की birth date में हैं, तो ये उनके लिए definitely problem create कर सकता है, पूरे पूरे चांस इसे हैं और इसका reason है incompatibility, ऐसे लोग अपने fellow people के साथ, अपने relationships में, चाहे उनके intimate relations हो, अपने husband wife के हो, या कोई और friendship हो, कोई भी relationship हो, उसमें incompatibility रहती है, बार बार disturbance आजाती है, या permanently disturbed रहती हैं चीजें, कोई भी team में काम नहीं कर पाते हैं, जॉब जॉइन करेंगे भी अगर तो अवल तो और आम से जॉइन नहीं कर पाएंगे, offer नहीं आएगी, offer आएगी तो accept नहीं कर पाएंगे, और अगर जॉइन किया भी तो जल्दी से छूट जाती है, क्योंकि एक जो attitude है, वो attitude match नहीं करता surrounding world के साथ, तो ये लोगों का ध्यान रखने की ज़रूर है, कि हमें अपने अंदर एक flexibility रखनी है, हमें लोगों को सुनने की भी ख्रमता रखनी है, उनके विचारों को जाने, सुने और फिर आगे बात करें, अपने thought patterns के साथ, थोड़ा सा compromise करने के लिए त्यार रहें, अपनी जो भी belief system है, उसके उपर समझें कि यहां से हमें problem आती है, यह जो rigidity हैं हमारे अंदर की, जो जिद है, हट धर्मिता है, अगर यह problem हमें दे रही हैं, तो हमें इसको address करने की जरूरत है, तो हमेशा नहीं कोशिश करेंगे, तूसरों के साथ मिलके चलेंगे, पर यह जनरल जो भी मैंने आप से बाते शेयर की, यह ओंकार थियूरी और निम्रो ग्रिट जो हमारा रिसेर्च है उसके अधार पर है, लिखें, exact effect आपकी life में क्या manifest होते हैं, यह depend करेगा कि birth date में number one के लबा, और कौन से दूसरे digits हैं, और वो dd, mm, y, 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 जो date का format है, उसमें किस position पे आ रहे हैं, normally one का digit जब dd के level पे आएगा, date of birth में जो date का level है, उस पे आएगा तो maximum effect generate करता है, तो जैसे रहे से वो year की तरफ जाएगा, month में year में, तो उसके effect comparatively कम महसूस होते हैं, physical world के context में, so I hope ये video आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो share जरूर कीजएगा, अपने friends के साथ, especially जो भी एक number के लोग हैं, आपकी life में, और जिनको भी आप ये video दिखाना चाहेंगे, जिनको भी इनसे आपको लगता है, उनके लिए helpful हो सकता है, वो अपने life में इसको सुनकर, समझकर, अपने जीवन में एक बहतर result create कर सकते हैं, उनके साथ जरूर शेर कीजएगा, वीडियो को like भी करिएगा, और अपने comments, अपने feedback, अपने serrations, जरूर हम इस वीडियो के comment में डालके भेजते रहिएगा, आपके comments हमारे लिए real motivation है, हम अपना काम करते हैं रहें, इसके लिए हमारे लिए एक प्रेंड़ना सूरूत हैं, हमारे लिए करते हैं,